हाय गाइस, तो मैंने ना एक बेडशीट ली थी और थोड़ी सी डिफरेंट बेडशीट है, तो मुझे लगा यार इसका रिव्यू तो बनता है। ये वाली बेडशीट ना fitted bedsheet है, बताती हूँ उसका क्या मतलब होता है। पहले डिटेल्स देख लेते हैं। एमआरपी तो इसकी वन सेवन डबल नाइन है, फालतू में है इतनी एमआरपी, पर मुझे मिल गई थी आठ सौ रुपये में। साइज़ है इसका two seventy five by two seventy five centimetre और दो पिलो केसेस के साथ में आती है। मेरे बेड का जो साइज़ है वो सिक्स बाई सिक्स है, प्लस जो गद्दे हैं वो आठ इंच के हैं। तो मोस्टली मुझे ना उस पर बेडशीट आती नहीं है, मतलब थोड़ी छोटी पड़ जाती हैं, तो ये वाला साइज़ चाहिए होता है मुझे हमेशा। फैब्रिक तो बेडशीट का कॉटन है। कॉटन में भी अलग अलग तरह के फैब्रिक्स आते हैं ना, ये वो वाला फैब्रिक है जो आपको छूने में ना सॉफ्ट टच देता है। एक होता है कड़क कड़क वाला कॉटन, ये वो नहीं है, सॉफ्ट सॉफ्ट वाला कॉटन है। एक चीज़ अच्छी है, पिलो कवर का साइज़ बहुत अच्छा है, खूब मोटे मोटे पिलोज भी उसमें फिट हो जाएंगे आराम से। अच्छा, अब देखते हैं fitted bedsheet का मतलब क्या है। इसमें पता है क्या, चारों तरफ ना इस तरह से रबड़ लगी हुई है, तो जब आप इसको एक बार बिछा देते हो ना, ये कहीं नहीं हिलती, वरना बेडशीट एक जैसी रुकती नहीं है और ये बेडशीट हिलती नहीं है। स्टार्टिंग में तो I was surprise कि यार ये क्या बेडशीट है, चारों तरफ रबड़ है, इसको कैसे बिछाएंगे। इसको बिछाने में आपको एक जन और चाहिए, one person can not do it. पर एक बार जो आपने इसको अच्छे से बिछा दिया ना चारों तरफ से अंदर गद्दे के दबा के, उसके बाद जब तक आप इसको नेक्स्ट वॉश के लिए नहीं निकालते ना, ये बेडशीट बिल्कुल कहीं नहीं जाने वाली। वॉशिंग इंस्ट्रक्शंस में पैक के ऊपर लिखा था कि इसको वॉश करो तो अलग से वॉश करना और ज़्यादा देर धूप में मत सुखाना, मतलब जब सूख जाए, गर्मियों में एक दो घंटे में सूख जाती है ना बेडशीट, उसके बाद उतार के ले आओ। तो मैंने वही किया। फर्स्ट वॉश के बाद कलर वलर तो फेड नहीं हुआ, आगे देखते हैं कैसा रहता है। लेकिन एक प्रॉब्लम है, जैसे हम नॉर्मल बेडशीट को फोल्ड करके बड़े आराम से रख देते हैं ना, ये फोल्ड नहीं होती, बस <laughs> यही एक प्रॉब्लम है, तो फिर इसको गुज-मुज करके रखना पड़ता है। So that was all about it. तो अगर आपको भी ऐसी इलास्टिक वाली बेडशीट चाहिए तो I share the link in the description box और you can give it a try. Subscribe for more such videos. Bye bye.